Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी BankNifty में क्या व्यूज बन रहे हैं और कल कौन से Stocks हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का वन डे का चार्ट लगा हुआ है और पूरा टॉप डाउन analysis हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो सिंपली कल के analysis वीडियो में हमने यहाँ पर क्या डिस्कस किया था कि मार्केट यहाँ पर दो टाइप्स के स्ट्रक्चर फॉर्म कर रहा है। पहला ये ट्रेंड लाइन थी जिसका प्राइस ने ब्रेकआउट किया हुआ था, यहाँ पर से रीटेस्ट और यहाँ पर से एक बुलिश स्ट्रक्चर बन रहा था, और दूसरा स्ट्रक्चर बियरिश स्ट्रक्चर था। यहाँ पर अगर हम एकदम टॉप से बॉटम तक इस वाले फॉल को अगर फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लगाएंगे तो एग्जैक्टली यहाँ पर 0.5 का लेवल आ रहा है और इसी लेवल से मार्केट रिजेक्ट कर रहा था और यहाँ पर आके छोटे टाइम फ्रेम में एक कप एंड हैंडल पैटर्न बना रहा था। इसी वजह से अगर ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हो जाता है तो ऑब्वियसली यहाँ पर से ये बेयरिश सेटअप होने वाला था। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर दो टाइप्स के सेटअप्स मार्केट बना रहा था और अभी आप फिलहाल देख सकते हो कि मार्केट ने यहाँ पर ब्रेकआउट कर दिया है। इसका मतलब प्राइस अभी बुलिश सेटअप को फॉलो कर रही है। और अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा स्ट्रक्चर देखोगे, पैटर्न देखोगे, तो प्राइस यहाँ पर kind of inverse head and shoulder pattern बना देगी अगर ये 0.5 लेवल का ब्रेकआउट हो जाता है। मतलब यहाँ पर से पूरा पूरा सिनेरियो बुलिश रहता है जब तक कि मार्केट इस वाले ट्रेंड लाइन को डाउन साइड में ब्रेकडाउन ना कर दे। अभी उसी हिसाब से हमने कल कुछ ट्रेड्स भी डिस्कस किए थे। सिंपल हमने क्या बोला था, अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो मैंने आपको सिंपल दो ट्रेंड लाइंस बताई थी। एक है हमारी ये प्राइमरी ट्रेंड लाइन जो हमने डेली टाइम फ्रेम में ड्रॉ की हुई है, और यहाँ पर 15 मिनट में भी मैंने आपके सामने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की हुई थी। मैंने सिंपल बोला था जैसे ही इस वाले ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो जाता है हम यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं। आज मार्केट यहाँ पर गैप अप ओपन हुआ, then इस वाले ट्रेंड लाइन के नीचे गया, then हमने यहाँ पर कंसोलिडेशन देखा और then जब ब्रेकआउट हुआ हमने एक बहुत ही अच्छी बुल रैली देखी। होप आपने यहाँ पर ट्रेड लिया होगा। यस, यहाँ पर एक पुल बैक नहीं आया बट एक बहुत ही हायर कन्वेक्शन वाला ट्रेड था और यहाँ पर से एक बहुत ही अच्छा प्रॉफिट भी वो ऑलरेडी देने वाला था, मैंने कल आपको बताया हुआ था। अभी सिंपल हम कल यहाँ पर किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं तो उसके लिए मैं आपके सामने एक ही लेवल ड्रॉ करना चाहूंगा जो कि एक सिंपल स्ट्रक्चरल लेवल है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस यहाँ पर every time support and resistance ले रहा है। अभी कल अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर ओपन होता है तो यहाँ पर मैं कोई भी पुल बैक देखकर बाइंग के ट्रेड्स लेना चाहूंगा क्योंकि पूरा सिनेरियो यहाँ पर बुलिश है। अगर सेलिंग करना है तो मैं क्या देखूंगा कि इस लेवल पर कोई रिवर्सल पैटर्न बन रहा है या फिर नहीं बन रहा। अगर रिवर्सल पैटर्न बन रहा होगा ना, then and then only यहाँ पर से मैं शॉर्टिंग के ट्रेड्स लेना चाहूंगा, अदरवाइज सेलिंग में अवॉइड करूंगा। हायर प्रोबेबिलिटी सेल की सेटअप जो है वो इस वाले ट्रेंड लाइन के नीचे बन रहे वाले, इसी वजह से यहाँ पर मैं सेलिंग अवॉइड करने वाला हूँ। बाइंग किस तरीके से करने का है वो आपको बता दिया है और डायरेक्टली टारगेट हमारा ये प्रीवियस स्विंग हाई यहाँ पर से होने वाला है और यही पूरा पूरा सेट ट्रेड सेटअप बन रहा है निफ्टी में।
अभी यहाँ पर से BankniftyFUTURE के ऊपर बात कर लेते हैं। BankniftyFUTURE में भी एक बुलिश स्ट्रक्चर बन रहा था। अगर हम यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो सिंपल हमने यहाँ पर से क्या डिस्कशन किया था कि ये जो यहाँ पर फॉल आया है इसको हम सिंपल टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लगा देंगे। और अगर आप यहाँ पर देखोगे प्राइस ने इस वाले 0.618 का ब्रेकआउट कर चुका था, प्राइस यहाँ पर पुल बैक ले रहा था और यहाँ पर से हम एक बुलिश स्ट्रक्चर ऑलरेडी एक्सपेक्ट कर रहे थे और वही आज हमने देखा। एक बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट हमने BankniftyFUTURE में देखा। अभी किस पैटर्न का, अगर हम यहाँ पर से सिंपल 15 मिनट टाइम फ्रेम में आ जाएंगे तो 15 मिनट टाइम फ्रेम में आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस एक बहुत ही अच्छा बुलिश फ्लैग पैटर्न या फिर फॉलिंग चैनल पैटर्न बना रहा था। और मैंने सिंपल आपको दो ट्रेड्स बोले थे कि मार्केट अगर यहाँ पर से ब्रेकआउट करेगा तो कोई भी पुल बैक देखकर यहाँ पर से हम लॉन्ग के ट्रेड्स लेंगे, अगर मार्केट ब्रेकडाउन कर रहा है तो कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स लेंगे। हमें यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा लॉन्ग का ट्रेड बना, एक बहुत ही अच्छा आपको यहाँ पर से प्रॉफिट बना होगा। अभी कल किस तरीके से हम ट्रेड कर सकते हैं और यहाँ पर हम किस तरीके से फिबोनाची लेवल्स ड्रॉ कर सकते हैं। अगर मैं आपको हायर टाइम फ्रेम का बोलूं, अगर हम यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो मैं आपको सिंपल सिंपल बताना चाहता हूँ, मार्केट अभी इजीली अपने 0.7, ये जो 0.786 का लेवल है यहां तक इजीली जा सकता है, यहां तक मार्केट इजीली जाने वाला है। इसी के बीच में हमें लॉन्ग के भी ट्रेड्स लेने, बट नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस होने वाला है वो है 42,950 का। तब तक हमें लॉन्ग के लिए ट्राई करना है। किस तरीके से करना है मैं आपको बताने वाला हूं, बट नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होने वाला है हमारा 42,950 का। अभी सिंपल अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो कुछ trading के लिए लेवल्स मैं आपको यहाँ पर ड्रॉ करके बताने वाला हूँ। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो प्राइस ने यहाँ पर से एक पुल बैक लिया है, तो मैं ये यहाँ पर से सारे लेवल्स हटाना चाहूंगा क्योंकि अभी ये लेवल का कुछ काम नहीं है हमारे फॉलिंग चैनल का। सिंपल यहाँ पर से मैं फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लेना चाहूंगा और एकदम यहाँ पर टॉप से लेकर बॉटम तक लगाना चाहूंगा। क्यों लगाया? क्योंकि ये जो प्रीवियस स्विंग हाई था प्राइस ने अभी इसका ब्रेकआउट कर दिया है, इसी वजह से जो भी होगा इस वाले स्विंग हाई का एक्सटेंशन होगा। इसी वजह से इसी स्विंग को मैंने फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगाया हुआ है। और अगर आप यहाँ पर देखोगे तो प्राइस ऑलरेडी 1.272 पर कंसोलिडेट कर रही है। ये लेवल मैंने टेलीग्राम पे भी शेयर किया था आज जैसे ही मेरा टारगेट हिट हुआ। अभी इसी के रिस्पेक्टिव हमें काम करना है। और दूसरा लेवल है जिसके नीचे हम बियरिश ट्रेड्स ले सकते हैं, वो है ये स्विंग हाई का लेवल। सिंपल ये स्विंग हाई का लेवल यहाँ पर मैं मार्क करना चाहूंगा। अभी अगर आप देखोगे प्राइस यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है, मैं यहाँ पर कोई भी अपॉर्चुनिटी ढूंढकर लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकता हूँ। मान लीजिए कि ये स्विंग हाई ब्रेकआउट हो जाता है या फिर मार्केट गैप अप ओपन करता है, कोई पुल बैक दिखता है, यहाँ पर से हम लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं। कोई भी लॉन्ग के ट्रेड्स यहाँ पर मैं इस लेवल के ऊपर लेना चाहूंगा। फर्स्ट टारगेट रहेगा मेरा 1.618 जिसका लेवल है 42,830। अगर प्राइस ये भी लेवल ब्रेकआउट कर देता है तो इस लेवल के ऊपर जो कि हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है 42,960 का लेवल हमारा फाइनल टारगेट होने वाला है। यहां पर से हमें कुछ ना कुछ तो प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है।
अदरवाइज यहाँ से लेके यहाँ तक एक बहुत ही अच्छा बुलिश ट्रेड हमारे लिए बन सकता है। अभी क्या टारगेट्स होंगे, किस तरीके से लॉन्ग के ट्रेड्स लेना है वो तो मैंने आपको बता दिया। अभी शॉर्ट के ट्रेड्स हम यहाँ पर किस तरीके से ले सकते हैं। सिंपल, अगर ये प्रीवियस स्विंग हाई जहां पर से प्राइस को सुबह रिजेक्शन भी मिला था, अगर प्राइस इस लेवल के नीचे आ जाता है तो कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। इस लेवल के नीचे मार्केट आ सकता है, ठीक है। फिर भी मैं यहाँ पर 50% ही क्वांटिटी ट्रेड करना चाहूंगा, क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखोगे अगेन यहाँ पर एक सपोर्ट बन रहा है, यहाँ पर थोड़ा सा कंसोलिडेशन हुआ था, इसी वजह से यहाँ पर भी बीच में कोई कोई ना कोई लेवल पर प्राइस सपोर्ट लेगा। इसी वजह से यहाँ पर मैं 50% क्वांटिटी ट्रेड करूंगा। इस लेवल के ऊपर हम हायर कन्वेक्शन के साथ में बहुत ही अच्छे लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं और यही पूरा पूरा banknifty का भी analysis बन रहा है। अभी अगर हम यहाँ पर से Stocks के analysis पे चलेंगे तो एक ही स्टॉक है रिलायंस, कल भी ये सेटअप मैंने आपके साथ में शेयर किया हुआ था जिसका ब्रेकआउट अभी तक नहीं हुआ है, बट कल हमें वो ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने को मिल सकता है। इंपॉर्टेंट प्राइमरी ट्रेंड लाइन पे प्राइस यहाँ पर ट्रेड कर रही है और डाउन साइड से भी एक सपोर्ट वाली ट्रेंड लाइन यहाँ पर है। तो इसी को अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में देखेंगे तो प्राइस यहाँ पर बहुत ही अच्छे से कंसोलिडेशन जोन में, और जैसे ये कंसोलिडेशन अगर ये अपसाइड में ब्रेकआउट करेगा ना तो ये अपनी प्राइमरी ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट करेगा। इसी वजह से यहाँ पर से एक बहुत ही अच्छे लॉन्ग के ट्रेड्स बन सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पर एक इंट्राडे वाली भी ट्रेंड लाइन है, अगर ये ब्रेकडाउन करता है तो कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से स्कैल्पिंग के ट्रेड्स या फिर स्मॉल इंट्राडे ट्रेड्स ले सकते हैं। अगर ये सेकेंड ट्रेंड लाइन यहाँ पर से ब्रेकडाउन हो जाती है तो यहाँ पर से मेजर डाउनसाइड के शॉर्टिंग के ट्रेड्स लिए जा सकते हैं और यही पूरा पूरा analysis बन रहा है रिलायंस में, ठीक है। तो यही है मेरे Stocks के analysis और निफ्टी और banknifty के analysis भी आपको पसंद आ गई होगी। अगर आपको ये analysis पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ trading के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.